पंजाब कॉंग्रिस में लंबे समय से छिडी रार अब शायद खत्म हो जाए दरसल आकिटकार नाराज चल रहे नवजोज सिंग सिद्धु को पार्टी अपरदेश कॉंग्रिस अद्धिक्ष बनाने को तयार हो गई है मीडिया रिपोर्ट के मताबिक सिएम कैप्टन Амριंदर سिंग और नवजोज सिंग सिद्धु के बीच सुलह का फार्मूला तयार हो गया है इस नए फार्मूले की मुताबिक राज्य में कॉंग्रिस के परदेश अध्यक्ष का पद अब नव जोट सिंग सिद्धू को मिलेगा तो वहीं कैप्टन अमरिंदर सिंग मुख्य मंतरी बने रहेंगे। रिपोर्ट की मुताबिक यह जानकारी हरीश रावत ने दी है। हरीश रावत कॉंग्रिस आलाकमान के और से पंजाब कलह को सुलजाने के लिए बनाई गई सुलह कमेटी के सदस्ते हैं। उन्होंने बताए कि फार्मूला के मुताबिक दो परदेश कारेकारी भी बनाये जा सकते हैं। इन में से एक हिंदू स्वन समुदाय से होगा और एक दलित समुदाय से बनाने के तैयारी है। खबरे हैं कि कैप्टेन अमरिंदर सिंग मुख्य मंतरी बने रहेंगे। वहीं हरीश रावत ने कहा कि अमरिंदर और सिद्धू ने यह माना है कि उनका साथ रहना जरूरी है इस से आगामी समय के चुनाव पर उन्हें बड़ा फैदा मिलेगा SPN 9 न्यूजरूम की रिपोर्ट